हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस video में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Facebook ads for bakery और केक बिजनेस, यानी कि आप facebook ads cake या फिर bakery business के लिए कैसे रन कर सकते हैं। इस video के अंदर मैं मेनली चार पॉइंट के ऊपर बात करूंगा। सबसे पहले strategy के ऊपर बात करेंगे, उसके बाद में टारगेटिंग ऑडियंस, तीसरे नंबर पर बात करेंगे facebook ads का जो क्रिएटिव है, फोटो और जो एड कॉपी है वो कैसी होनी चाहिए, और चौथे नंबर के ऊपर हम बात करेंगे कॉम्पिटिटर एड्स के बारे में। तो चलिए बिना देरी के video स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। सबसे पहले बात करते हैं हम strategy के बारे में। अब जो bakery या फिर जो केक बिजनेस है वो मेनली local business होता है और आप एक लोकल एरिया के अंदर ही जो आपकी डिलीवरी है वो आप प्रोवाइड करवा सकते हैं। यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें ध्यान में रखनी है। सबसे पहले अब strategy, अगर मैं strategy की बात करूँ, अगर मान लीजिए अगर आप facebook ads पहली बार रन कर रहे हैं तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले क्रिएट के ऊपर आपको क्लिक करना है तो आपका जो एड कैंपेन है वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप facebook ads के अंदर बिल्कुल नए हैं, आपको बिल्कुल भी नहीं पता facebook ads क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं, तो आप मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, learn Facebook ads in Hindi. इसके अंदर लगभग पंद्रह सोलह वीडियोज़ हैं, इनको आप देख सकते हैं। सभी वीडियोज़ अगर आप चाहें तो ना भी देखें, लेकिन आप जो भी वीडियोज़ हैं वो सिलेक्टेड वीडियोज़ जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, जैसे ही आप प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो सभी वीडियोज़ आ जाएंगी और आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ से चूज़ कर सकते हैं जो भी वीडियोज़ आपको देखनी है। और उसके बाद में अगर आपको स्पेशल lead generation की वीडियोज़ देखनी है तो दूसरी प्लेलिस्ट आप ये चेकआउट कर सकते हैं। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अगर मैंने सभी चीज़ें इस video के अंदर कवर की, जो बेसिक चीज़ें हैं वो इस video के अंदर कवर की, तो ये video ऑलमोस्ट आधे घंटे से लेकर एक घंटे तक की हो जाएगी। तो यहाँ पर हम आते हैं, हम strategy की बात कर रहे थे, तो सबसे पहले मैं आता हूँ अपने कैंपेन के ऊपर। Strategy यानी कि आपको सबसे पहले डिसाइड करना है कि जो भी आपका कैंपेन है या फिर जो भी आप एड रन करना चाहते हैं facebook के ऊपर, उनका गोल क्या है। आप अपना जो भी लोकल एरिया है, जिस भी सिटी के अंदर आप काम करते हैं, गुड़गांव है, दिल्ली है, जयपुर है, जिस भी सिटी के अंदर आप काम करते हैं, फिर कोई स्मॉल सिटी है, डिस्ट्रिक्ट है, टाउन है, तो उसके अंदर आप brand awareness क्रिएट करना चाहते हैं, reach करना चाहते हैं, या फिर आप अपने जो वेबसाइट है उसके ऊपर traffic लेके आना चाहते हैं, या फिर आप अपनी वीडियोस हैं उसके ऊपर व्यूज़ इंक्रीज करना चाहते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर strategy चूज़ करनी पड़ेगी। जो आपका एंड गोल है वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका जो एंड गोल है वो क्या है, और उसी के अकॉर्डिंग फिर आपको ऑडियंस चूज़ करनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मान लीजिए मैं चूज़ करता हूँ जो मेरा एंड गोल है वो अवेयरनेस है, और मैं चाहता हूं कि जो भी मेरा एरिया है उसके अंदर लोग मेरे नाम को जाने और जैसे ही उनके बर्थडे बाद में आते हैं तो वो मुझे कंसिडर करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी जो मेरी एड है वो पाँच दस बार उन्होंने ऑलरेडी देख रखी है, और जो मैंने उनको brand awareness के अंदर एड दिखाई थी, उसके अंदर फ़ोटो दिखाई थी, video दिखाई थी या फिर कैराउजल दिखाई थी, तो उनके थ्रू उनको ऑलरेडी मेरी क्वालिटी का पता है कि मैं क्वालिटी का जो प्रोडक्ट है वो उनको देता हूँ। तो यहाँ पर हम brand awareness की ऐड चलाएंगे और इस, इस ऐड के अंदर जो हम brand awareness की ऐड चलाएंगे, जैसे हम एड सेट के अंदर आते हैं तो एड सेट के अंदर हम ऑडियंस चूज करते हैं। तो हमारी जो brand awareness की ऐड है उसके अंदर जो हम ऑडियंस है वो हम क्या रखेंगे, 18 से लेकर 65। तो 65 साल ना रखकर हम यहाँ पर रखेंगे 40 या फिर 50 हम रख सकते हैं। और उसके बाद में अब हम ऐसे लोगों को टारगेट कर सकते हैं। यहाँ पर तो हमारे पास दो ऑप्शन है। मान लीजिए अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो यहाँ पर ऑलरेडी अगर हम facebook का जो डाटा लेके चले, यहाँ पर मैंने डिटेल टारगेटिंग के अंदर कुछ भी सेट नहीं किया है। अगर आपको नहीं पता डिटेल टारगेटिंग क्या होती है तो आप पहले, सबसे पहले आप ये वाली वीडियो देखिए या फिर आप ये प्लेलिस्ट देखिए, उसके बाद में आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि अगर आप नए हैं तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो यहाँ पर क्या है, काफ़ी सारी ऑडियंस है और हम इतनी ऑडियंस को जो हमारी ऐड है वो नहीं दिखा सकते। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, डिटेल्ड टारगेटिंग के अंदर ऐसे लोग जिनका bakery के अंदर इंटरेस्ट है, आपको यहाँ पर सर्च करना है bakery, या फिर आपको यहाँ जैसे कि ये देखिए, जैसे ही मैंने bakery सर्च किया तो यहाँ पर आ जाता है। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो जो हमारी ऑडियंस है वो काफ़ी कम हो जाएगी। यहाँ पर ऑलमोस्ट सात लाख चालीस हज़ार लोग हैं जो bakery के अंदर इंटरेस्टेड हैं। अब जो हमने बजट चूज़ किया था, यहाँ पर हमने बजट चूज़ किया था आठ सौ रुपये, तो आठ सौ रुपये के अंदर जो facebook हमारी एस्टिमेट दिखा रहा है कितने लोगों को हमारी जो ऐड है वो दिखाएगा, बयालीस हज़ार से लेकर एक लाख इक्कीस हज़ार लोगों को दिखाएगा। तो इसका हम मीडियन ले लेते हैं, ऑलमोस्ट लगभग यूँ मान के चलिए साठ से सत्तर हज़ार लोगों को जो facebook है वो आपकी ऐड दिखाएगा सिर्फ आठ सौ रुपये के अंदर। अब यहाँ पर जो गोल है वो आपका कॉल आने का या फिर lead generation का या फिर traffic का नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप उन चीज़ों को एक्सपेक्ट करेंगे तो ये बिल्कुल गलत है। जो आप गोल लेके चलेंगे आपके पास वही रिजल्ट आने वाले हैं। यानी कि यहाँ पर हम brand awareness का गोल लेके चल रहे हैं तो लोग हमारे ब्रांड को जानेंगे, हमारे नाम को जानेंगे, वो तुरंत परचेज नहीं करेंगे। हो सकता है वो आने वाले वन मंथ के अंदर, टू मंथ के अंदर वो परचेज करें। तो वहाँ पर आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। उसके बाद में जैसे हम नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो जो डिटेल टारगेटिंग है उसके ऊपर फिर से हम अगर सजेशन के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे डेजर्ट है, केक है। अब यहाँ पर अगर strategy की बात करें तो आपकी जो शॉप है, जो केक या फिर bakery का जो बिजनेस है, वहाँ पर अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट हो सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप anniversary का केक सेल करते हैं या फिर आप एक बर्थडे के लिए, या फिर आप केक के अलावा भी आपके पास काफ़ी सारे जो आइटम है वो अवेलेबल है bakery से रिलेटेड, तो आप उसी टाइप की ऑडियंस को चूज़ करेंगे और उसी टाइप का आप गोल रखेंगे। जैसे कि मान लीजिए आपका एक ओवरऑल प्रोडक्ट है और वो जो लोग हैं वो कभी भी मंगा सकते हैं किसी भी सेलिब्रेशन के अंदर। जैसे आप चॉकलेट वगैरह भी, एक कस्टम केक भी आप बना के देते हैं, तो वहाँ पर आपका जो गोल है आप यहाँ पर brand awareness भी रख सकते हैं, reach भी रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अगर मैं strategy की बात करूँ तो स्टार्टिंग के अंदर आप क्या कीजिए, इसके अलावा जो हमारे पास एक बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है वो हमारा है इंगेजमेंट और वीडियो व्यूज़ का। ये दो जो ऑप्शन है ये भी हमारे पास अच्छे हैं। जैसे कि मान लीजिए आप anniversary के लिए कोई केक सेल करते हैं और यहाँ पर आपको क्या करना है, एक अच्छी सी वीडियो बनानी है पंद्रह से बीस सेकंड की, और उस पंद्रह से बीस सेकंड की वीडियो के लिए आप इंगेजमेंट या फिर वीडियो व्यूज़ का जो कैंपेन है वो रन कर सकते हैं।
और उसके बाद में जैसे ही आपने ये ऐड रन किया, इसके ऊपर लोग वीडियो व्यूज़ यानी कि आपकी वीडियोज़ को देखना स्टार्ट करेंगे। उसके बाद में आप क्या कर सकते हैं कि उन लोगों को रिटारगेट कर सकते हैं। जो भी आपकी वीडियोज़ को देखते हैं आप उन लोगों को रिटारगेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी ने आपकी वीडियो 10 सेकंड की देखी तो आप उनको रिटारगेट कर सकते हैं और दोबारा जो नया ऐड है वो आप उनको दिखा सकते हैं कि आपने जो ये वाली जो केक है या फिर ये एक bakery का ऐड देखा था, क्या आप नए प्रोडक्ट के अंदर इंटरेस्टेड हैं, जो भी आपके पास प्रोडक्ट आए हैं आप उनसे रिलेटेड जो ऐड है वो आप बना सकते हैं। उसके बाद में अब अगर मान लीजिए strategy के अंदर हम थोड़ा सा और आगे आते हैं, मान लीजिए आप brand awareness के ऊपर फोकस नहीं करना चाहते, ना ही आप reach के ऊपर फोकस करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हमारे पास डायरेक्ट कॉल आए या फिर जो हमारे पास है डायरेक्ट लीड्स आए, लोग परचेज करें, डायरेक्ट हमारे कस्टमर जो हमारे प्रोडक्ट हैं उनको लोग डायरेक्ट परचेज करें। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जो lead generation या फिर आप message का जो कैंपेन है ये आप दो कैंपेन रन कर सकते हैं। यहाँ पर क्या होगा, या फिर आप traffic तो और यहाँ पर आप जो traffic का कैंपेन है वो भी आप कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि traffic के कैंपेन के ऊपर मान लीजिए अगर आपको व्हाट्सएप के ऊपर traffic चाहिए तो यहाँ पर अगर हम traffic का चूज़ करते हैं और उसके बाद में हम एड सेट के ऊपर आते हैं तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है कि हम जो traffic है वो मैसेंजर के ऊपर या फिर व्हाट्सएप के ऊपर हम सेंड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको फॉर्म फिल करवाना है तो आपको lead generation वाला जो कैंपेन है वो objective आपको चूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं objective चूज़ कर लेता हूँ व्हाट्सएप का, और यहाँ पर हमें अपना जो पेज है वो सिलेक्ट करना है। पेज सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर कनेक्ट व्हाट्सअप अकाउंट का ऑप्शन आ जाता है कि आप इस पेज के साथ में व्हाट्सअप अकाउंट कनेक्ट कीजिए, तभी तो जो लोग हैं वो क्लिक करेंगे तो आपके व्हाट्सअप के ऊपर रिडायरेक्ट हो पाएंगे। उसके बाद में हम नीचे आते हैं, जैसे कि अब यहाँ पर एक दो केसेस और बन सकते हैं, जैसे कि मैं तो यहाँ पर मैं दिल्ली के बजाय कोई एक स्मॉल सिटी जो दिल्ली से छोटा है मैं उसको सेलेक्ट करता हूँ। जैसे कि मैं नोएडा अगर मैं चूज़ करूँ तो यहाँ पर जो एरिया है वो हम करंट सिटी का लेके चलते हैं, तो यहाँ पर जो लोग हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। हमारे पास ऑलमोस्ट आठ लाख इक्यावन हज़ार लोगों की जो ऑडियंस है वो हमारे पास अवेलेबल है। अब यहाँ पर अगर हम और कम करें तो यहाँ पर अगर हम डिटेल्ड टारगेटिंग के अंदर आते हैं, डिटेल्ड टारगेटिंग के ऊपर आते हैं तो यहाँ पर हमारे पास जो ऑप्शन है वो अवेलेबल नहीं है। ये जो है ये facebook ने रिसेंटली चेंज किया है, मैंने भी जस्ट अभी देखा है इस चीज़ को। जो facebook यानी कि व्हाट्सएप का अगर हम objective चूज़ करते हैं तो उसके अंदर हम डिटेल टारगेटिंग की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको हम चूज़ नहीं कर सकते। जो सिस्टम है वो खुद डिसाइड करेगा कि जो हमारा ऐड है वो किन लोगों तक जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा facebook कोशिश करेगा कि हमें रिजल्ट आए। तो यहाँ पर हम, मैं फिर इस चीज़ को रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि हम ऑडियंस है वो तो हम चूज़ कर ही नहीं सकते। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो कोई lead generation का जो कैंपेन है या फिर आप message का कैंपेन या फिर वीडियो व्यूज़ है, इन तीनों को आप चूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक अच्छी सी वीडियो बनानी, जो भी आप प्रोडक्ट, जैसे कि मैं एग्जांपल दो चीज़ों का लेकर चलता हूँ, anniversary का और बर्थडे का। तो यहाँ पर हमने facebook जो पेज है वो चूज़ कर लिया, एड सेट लेवल के ऊपर हम आ चुके हैं।
उसके बाद में हम आते हैं ऑडियंस लेवल के ऊपर। ऑडियंस के अंदर हमने ऑलरेडी एक जो ऑडियंस है वो चूज कर चुके हैं, यानी कि bakery का ऑडियंस है। और उसके बाद में अगर हम सजेशन के ऊपर जाते हैं, अगर मान लीजिए मैं bakery का जो ऑडियंस है इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ anniversary, और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ anniversary, तो जैसे हमने anniversary सर्च किया तो यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं। ऐसे लोग जिनकी anniversary 61 डेज से 90 डेज के अंदर आने वाली है, ये भी आपके लिए अच्छी ऐड हो सकती है। लेकिन इसको आप lead generation के अंदर ना लेके आप वीडियो व्यूज़ के अंदर इसको ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर वो लोग तुरंत इंक्वायरी नहीं डालने वाले या फिर तुरंत कॉल नहीं करने वाले, क्योंकि उनको बाद में मंगाना है। यहाँ पर आप उनको एक अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं या फिर आप brand awareness की जो एड है वो आप इनके लिए रन कर सकते हैं। अब जो lead generation की एड है वो आप रन कीजिए जिनकी anniversary with in thirty days के अंदर आने वाली है। देखिए डेमोग्राफिक के अंदर है। और उसके बाद में अब जैसे अगर मैं थर्टी डेज का चूज़ करता हूँ तो जो यहाँ पर ऑडियंस है वो काफ़ी फिल्टर हो जाएगी हमारी। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं इसको चूज़ करूँ तो, तो यहाँ पर जो हमारी ऑडियंस है वो आठ लाख छप्पन हज़ार हो चुकी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके बाद में हमें नीचे स्क्रॉल करना है और अगर हम सजेशन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वेडिंग anniversary, यानी कि जिनका लो जिनका इंटरेस्ट वेडिंग anniversary के अंदर है। अगर मान लीजिए आपकी ये जो ऑडियंस है ये बहुत ही कम होती है तो आप वेडिंग anniversary को भी चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में अगर सजेशन के ऊपर हम फिर से क्लिक करते हैं तो यहाँ पर उसके बाद में आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आने स्टार्ट हो जाएंगे, जैसे कि ऐसे लोग जो गिफ्ट के अंदर इंटरेस्टेड हैं, लेकिन यहाँ पर जो गिफ्ट है वो एक परफेक्ट जो targeting है वो नहीं होगी, क्योंकि जो बंदा गिफ्ट है वो किसी भी ओकेजन के ऊपर दे सकता है। anniversary के अलावा भी काफ़ी सारे ओकेजन होते हैं जिनके ऊपर गिफ्ट दिया जा सकता है। तो यहाँ पर हम इस चीज़ को चूज़ नहीं करेंगे। और आप यहाँ पर देखिए जैसे कि काफ़ी अब एक एक ट्रेंड काफ़ी पॉपुलर हो रखा है कि सिक्स मंथ के बाद भी एक छोटी सी anniversary वगैरह लोग बनाते हैं, तो आप जो छः महीने के न्यूली इंगेज हैं आप उनको भी टारगेट कर सकते हैं। लेकिन इन सभी को आप अलग-अलग टारगेट करके देख सकते हैं कि आपको जो रिजल्ट है वो कैसे आते हैं। और उसके बाद में अगर हम यहाँ पर इनको मैं हटा देता हूँ और जो हमारी ऑडियंस है उसको मैं फिर से टारगेट करता हूँ और यहाँ पर हम चूज़ करते हैं बर्थडे के लिए, तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ बर्थडे। जैसे ही मैंने बर्थडे सर्च किया तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आ जाते हैं। अगर मान लीजिए आप जनवरी के अंदर ऐड रन कर रहे हैं, फरवरी के अंदर, या फिर जो करंट मंथ अक्टूबर नवंबर जिस भी मंथ के अंदर आप ऐड रन कर रहे हैं तो उसी के अंदर जिन लोगों का बर्थडे है उनको जो ये ऐड है वो दिखाई देगा। या फिर अगर मान लीजिए ये देखिए जैसे कि जिनका बर्थडे है, या फिर यहाँ पर एक ऑप्शन और हमारे पास अच्छा ऑप्शन अवेलेबल था अपकमिंग birthdays, जैसे कि ये वाला, यानी कि जिन लोगों के जो बर्थडे हैं वो विद इन वन वीक आने वाले हैं उनको हम जो ऐड है वो दिखा सकते हैं। तो ये हमारे पास काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं। इसके अलावा अगर आप ब्रॉड के अंदर जाना चाहते हैं तो वहाँ पर आप डायरेक्ट बर्थडे, गिफ्ट या फिर आप anniversary या फिर bakery, इस तरह के जो टारगेटिंग है वो आप चूज़ कर सकते हैं और उन्हीं के अकॉर्डिंग आपकी जो एड है वो होनी चाहिए। जैसे कि अब यहाँ पर हमने बात की टारगेटिंग ऑडियंस के बारे में। अब अगर हम एड क्रिएटिव के बारे में बात करें तो जिन लोगों को आप ऐड दिखा रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप anniversary के लिए जो ऐड बना रहे हैं तो जो आपकी वीडियो है anniversary, जो ऐड क्रिएटिव हमारा होगा, तो वहाँ पर आपको anniversary टाइप का ही जो केक है वो आपको एक वीडियो के थ्रू आपको दिखाना पड़ेगा, या फिर आप जो भी एक कैराउजल के थ्रू आप दिखाना चाहते हैं जो ऐड है, पाँच दस फोटो आप ऐड वहाँ पर डाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पता कैराउजल एड्स क्या होते हैं, कैसे रन करते हैं, तो उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, वो आप यहाँ पर जाकर देख सकते हैं। और उसके बाद में अब जैसे मान लीजिए अगर आप बर्थडे के लिए रन करते हैं तो जो एड क्रिएटिव हमारा है, यानी कि जो हमारा एड क्रिएटिव होगा वो बर्थडे के रिलेटेड ही जो केक है वो आप यहाँ पर दिखाएंगे। और उसके बाद हमारा आता है कॉम्पिटिटर के जो एड्स हैं, चौथे नंबर के ऊपर हम उनको एनालाइज कर सकते हैं जो एड रन करने से पहले। तो कंप्यूटर के एड्स को रन करने के लिए आपको डायरेक्ट Facebook ads लाइब्रेरी के अंदर आना है। गूगल के आप डायरेक्ट सर्च करेंगे तो आपको फर्स्ट लिंक ये वाला दिखाई देगा। अगर आपको नहीं पता Facebook ads लाइब्रेरी क्या होती है, कैसे यूज़ करते हैं, या फिर कंप्यूटर के जो facebook ads हैं उनको आप डिटेल के अंदर कैसे चेकआउट कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने एक सात मिनट की वीडियो बनाई है, एक डिटेल्ड के अंदर मैंने बताया है कि आप कंप्लीट जो फेसबुक के कंप्यूटर एड्स हैं उनको आप कैसे चेकआउट कर सकते हैं और कैसे उनको एनालाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सर्च किया, जब, जब भी यहाँ पर आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको bakery या फिर जो भी आपके बिजनेसेस के नाम है वो यहाँ पर आपको सर्च करने हैं और नीचे यहाँ पर पेज आ जाएंगे और आपको यहाँ पर चूज करना है। तो यहाँ पर अगर हम स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर इन्होंने जो एड रन किए हैं वो इन्होंने आईपीएल से रिलेटेड रन किए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इन्होंने 21 सितंबर 2021 को जो ये एड है ये रन किया था और ये स्पेशल इन्होंने जो क्रिकेट टीम है उसके लिए, यानी कि केकेआर जो क्रिकेट टीम है उसके लिए इन्होंने ये रन किया है। तो हो सकता है जो कोई केकेआर के फैंस हैं वो, वो यहाँ पर इस जो केक, इस टाइप की जो टीम है उसको सपोर्ट करते हैं और इस तरह का जो केक लेने के अंदर वो इंटरेस्टेड होंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। हो सकता है जो ये जो बिजनेस है मियो एम एमोर, ये हो सकता है कि जो केकेआर से रिलेटेड जहाँ पर कोल, जैसे कि केकेआर का जो फुल नेम है वो कोलकाता नाइट राइडर्स है, तो हो सकता है कि ये जो लोग हैं, जो ये बिजनेस है, ये कोलकाता के अंदर बेस हो और उन्होंने अपने इस तरह का जो ऐड है वो एक अलग क्रिएटिव सोचा है। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका जो टीम है या आप, या फिर आपका जो बिजनेस है वो चेन्नई सुपर किंग्स यानी कि चेन्नई के अंदर बेस है, तो आप वहाँ पर चेन्नई से रिलेटेड जो कोई थीम है या फिर उस टाइप का जो केक है वो आप यहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं और आईपीएल के दौरान आप रन कर सकते हैं। यहाँ पर एक आइडिया आपको निकल के ये भी आता है। और उसके बाद में आप इनके दूसरे ऐड दे सकते हैं, जैसे कि इन्होंने मोस्टली जो ऐड है फिलहाल आईपीएल के ऊपर इन्होंने बेस किए हैं, यानी कि आईपीएल के ऊपर इन्होंने जो ऐड है वो रन कर रखे हैं और उसी टाइप के जो केक हैं वो यहाँ पर इन्होंने बनाए हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे और भी आप यहाँ पर इंस्पिरेशन ले सकते हैं जो bakery के बिजनेस हैं उनसे, और उनकी ऐड को यहाँ पर आप देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको सभी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर आपको ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ देखनी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आपका कोई भी सुझाव है, सजेशन है, या फिर मैंने कोई चीज़ें मिस की हैं इसके अंदर, या फिर आपको कहीं पर प्रॉब्लम आती है तो आप कॉमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।